भारत ने पहली बार थॉमस कप जीतकर इतिहास रच दिया है और ऐसा वैसा इतिहास नहीं रचा है। आप देखेंगे जो चौदह बार की चैंपियन रही इंडोनेशिया, इसे हराया है और भारत ने पहली बार ये टूर्नामेंट जीता है। तो इसके बारे में हम लोग विस्तार से बात कर लेते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अगर भारत ने इतिहास रचा है तो इसके बारे में कम से कम आप सभी को मालूम तो होना चाहिए। और दूसरी बात, अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो इनसे इस तरह के टॉपिक से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और इस टॉपिक से मुझे लगता है क्वेश्चंस पूछे जाने की संभावना भी बढ़ जाती है। आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने हमारी प्यारी पृथ्वी को देख रहे हैं अपनी, इसमें आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत एशिया में आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ से आप लोग जाएंगे तो आप लोगों को इंडोनेशिया देखने को मिल जाएगा। देखिए ये है इंडोनेशिया, इसी की बात हो रही है, इसी को हराकर हम लोग इस बार ये कप जीते हैं। अगर हम लोग थॉमस कप की बात करें तो आप देखिए इसे थॉमस कप या फिर पुरुष विश्व टीम चैंपियनशिप का पहला आयोजन 1948-49 में, उबेर कप, इसमें इस उबेर कप या फिर इसे महिला विश्व टीम चैंपियनशिप का पहला आयोजन उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन में किया गया था और उन्नीस सौ चौरासी के बाद आप देखेंगे दोनों कार्यक्रम द्विवार्षिक आयोजित हो रहे हैं, दो साल में एक बार। थॉमस कप हर तीन वर्ष में आयोजित होता है और यह विश्व बैडमिंटन महासंघ के पहला बड़ा अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट था और इस प्रतिस्पर्धा और ट्रॉफी के दान का विचार बैडमिंटन महासंघ के पहले राष्ट्रपति और सर जॉर्ज थॉमस द्वारा किया गया था, जो 21 ऑल इंग्लैंड खिताब जीतने वाले दिग्गज बैडमिंटन खिलाड़ी थे। और अभी क्या किस अगर हम लोग अभी थॉमस कप 2022 के फाइनल को देखें तो बैडमिंटन के प्रति टूर्नामेंट थॉमस कप पर भारत ने कब्जा कर लिया है और पहली बार भारत ने यह टूर्नामेंट जीता है। भारत ने इतिहास रचते हुए मौजूदा चैंपियन इंडोनेशिया को हराकर थॉमस कप का खिताब अपने नाम किया है और भारत को लक्ष्य सेन, सात्विक साई राज, रंग, रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी और किदाम्बी श्रीकांत ने चैंपियन बनाया है। और खेल मंत्रालय ने थॉमस कप विजेता टीम को एक करोड़ रुपए का देने का ऐलान भी किया है। वहीं प्रधानमंत्री मोदी साहब ने विजेता टीम को बधाई भी दी हुई है। और एक समय आप लोग देखते होंगे कि हमारे एक देश में एक कहावत हुआ करती थी, खेलोगे कूदोगे बनोगे खराब, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब। अब मुझे लगता है कि उल्टा हो चुका है। आप देखिए खेल में भी अच्छा भविष्य आप लोग बना सकते हैं। पहले मैच में मेंस सिंगल वर्ग में विश्व के नंबर नौ शटलर लक्ष्य सेन ने विश्व के नंबर चार खिलाड़ी एंथनी सिंह गिनटिंग को मात दी और जबकि दूसरे मैच में मेंस डबल वर्ग में सात्विक साई राज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी दोनों ने जोड़ी ने इंडोनेशिया के केविन संजारा संजाया और मोहम्मद एहसान की जोड़ी को हराया है।
सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी ने डबल्स मुकाबले में इंडोनेशिया की मोहम्मद एहसान और केविन संजय को आठ अठारह इक्कीस, अठारह इक्कीस, तेईस इक्कीस और इक्कीस उन्नीस से मात दी है। और पहले गेम में पिछड़ने के बाद सात्विक और चिराग ने दूसरे गेम में रोमांचक वापसी की है। दूसरा गेम टाई हो चुका था और लेकिन यहाँ से भारतीय जोड़ी ने मुकाबला अपने पक्ष में किया और इसके बाद इस जोड़ी ने तीसरा गेम इक्कीस उन्नीस से जीतकर मैच को दो एक से अपने नाम किया है। और इस जीत के साथ ही भारत की फाइनल में लीड दो जीरो हो गई थी और इस तरह भारतीय टीम ने इतिहास रख दिया है। भारत की पुरुष बैडमिंटन टीम ने रविवार को एक तरफा फाइनल में चौदह बार की चैंपियन रही इंडोनेशिया को तीन जीरो से हराकर पहली बार थॉमस कप का खिताब जीतकर अपने नाम किया है। और भारतीय टीम ने टूर्नामेंट के इतिहास में अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है। टीम के लिए वैश्विक चैंपियनशिप के पदक विजेताओं लक्ष्य सेन और कैदाम्बी कैदाम्बी श्रीकांत के अलावा सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी दुनिया के आठवें नंबर की जोड़ी ने यादगार दर, जीत दर्ज की है। नॉकआउट चरण में लय हा, लय हासिल करने के लिए जूझ रहे लक्ष्य ने सबसे महत्वपूर्ण मुकाबले में उम्मीद के मुताबिक प्रदर्शन करते हुए पहले एकल मैच में पिछड़ने के बाद वापसी करते हुए दुनिया के पांचवें नंबर के खिलाड़ी एंथोनी सिनीसुका गिंटिंग को आठ इक्कीस, इक्कीस सत्रह और इक्कीस सोलह से हराकर भारत को एक जीरो की बढ़त दिलाई थी। सातवीं को चिराग चिराग की देश की शीर्ष पुरुष पुरुष युगल जोड़ी ने इसके बाद प्रतिकूल हालात में शानदार वापसी करते हुए दूसरे गेम में चार मैच पॉइंट बचाए और मोहम्मद मोहम्मद अहसन और केविन संजय सुकामुल्जो को की जोड़ी को अठारह इक्कीस, तेईस इक्कीस, इक्कीस उन्नीस से हराकर भारत की बढ़त को जीरो दो जीरो किया। दूसरे एकल में श्रीकांत ने शानदार प्रदर्शन करते हुए एशियाई खेलों के स्वर्ण पदक विजेता जोनाथन क्रिस्टी को सीधे गेम में 48 मिनट में 21-15 और 23-21 से हराकर भारत को तीन जीरो की विजय बढ़त दिला दी थी। और एक तरह से सीधा सा मतलब आप लोग याद रखिएगा, आप लोगों को थॉमस कप के बारे में एक सामान्य जानकारी रखनी होगी। और उसके बाद आप देखिए कि इस बार की चैंपियनशिप बनी है और किसे हराकर चैंपियनशिप बनी है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। दुनिया भर के पॉइंट आप ना रखें याद तब भी चल जाएगा, मुझे लगता है इनसे क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएगा। लेकिन विजेता पहली बार ये कौन रहा है यही पूछा जा सकता है कि पहली बार ये कब खेला गया था, ठीक है।